कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। जनाब, आज की हमारी क्लास टॉप Photoshop की लेक्चर नंबर 29 है और 29 लेक्चर नंबर में हम थोड़ा प्रीवियस लेक्चर्स का मैं थोड़ा आपका रेफरेंस देता हूँ कि प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था painting effect with Photoshop, ठीक है, creating painting effect with Photoshop. लेकिन उसके अंदर जो मैंने एक पिक्चर मॉडल की पिक्चर के ऊपर जो उसको पेंटिंग इफेक्ट्स बनाना बताया था, तो उसके अंदर रेजोल्यूशन का मैंने उस दिन भी आपको बताया था प्रीवियस क्लास लेक्चर नंबर 28 में पेंटिंग इफेक्ट्स में कि अगर आपने पेंटिंग इफेक्ट किसी भी मॉडल का या किसी भी अपने पिक्चर्स का बनाना है तो उसके लिए आपकी पिक्चर की रेजोल्यूशन मैक्सिमम 1500 से अबव होनी चाहिए, यानी 1500 विद एंड 1500 उसकी हाइट होनी चाहिए और उसकी नॉर्मली जो रेजोल्यूशन जो मोड होना चाहिए वो आर जी बी मोड होना चाहिए। अगर उससे कम अगर रेजोल्यूशन पिक्चर्स के ऊपर आप पेंटिंग इफेक्ट्स बनाएंगे तो पिक्चर कुछ इस तरह से हो जाएगी। ये वीडियो मैंने अभी अपलोड नहीं की है तो इसका रेफरेंस मैं इंशाल्लाह ये लेक्चर नंबर 28 ये अपलोड कर दूंगा कि ये प्रीवियस लेक्चर्स में जो क्रिएटिंग पेंटिंग इफेक्ट्स में मैंने आपको बताया था, तो यहाँ पर देखें इस पेंटिंग इफेक्ट्स के अंदर ये पिक्चर जो थी, जो नॉर्मल इस पिक्चर की साइज थी 750 कुछ पिक्चर की साइज थी, इसके ऊपर मैं पेंटिंग इफेक्ट्स बना रहा था। जब मैंने कंप्लीट इसके ऊपर पेंटिंग इफेक्ट्स बनाया था तो यहाँ पर देखें कि इस मॉडल की आइस वगैरह तमाम चीजें क्या हो गई हैं, बिल्कुल ही जब मैंने फिल्टर के ऊपर डिफ्यूज कर रहा था तो डिफ्यूज में इफेक्ट्स में लगाने पर इसकी आंखें बिल्कुल जो है वो इफेक्ट्स की वजह से ऐसे लग रहा है कि बह गई हो, यानी कि बिल्कुल जाया हो गई हो। तो हमें काम इस तरह से करना है कि जब हम पेंटिंग इफेक्ट्स बनाएं तो तमाम बॉडीज के साथ साथ उसकी आंख आइज भी हमें वाज़ेह तौर पे नजर आनी चाहिए। तो ये काम आज हमने इंशाल्लाह आज की क्लास में करना है। तो आज की क्लास में इसी पेंटिंग इफेक्ट्स को थोड़ा सा हम डिफरेंट स्टाइल्स में करना सीखेंगे, तो उसको हम कहते हैं oil painting effect, oil painting style. Previous class में मैंने एक मॉडल यानी सारा खान की तस्वीर के ऊपर किए थे। आज की क्लास में मैं रोहित शर्मा जो कि इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन है उनकी पिक्चर के ऊपर आपको करना बताऊंगा किस तरह से उनकी पिक्चर के ऊपर, और वो पिक्चर जो होगी वो हाई डेफिनेशन में मैं लूंगा, यानी कि उसकी जो पिक्चर की साइज होगी वो 1600 इसकी विड्थ होगी, ठीक है, पिक्सल में 1600 उसकी हाइट होगी और उसकी जो रेजोल्यूशन 7 मोड जो होगी वो 72 होगी डीपीआई। तो मैं आपको दिखा देता हूं कि किस तरह से Oil Painting Effect. तो आज की क्लास जो कि हमारी लेक्चर नंबर 29 है, जो कि रेफरेंस है 28 नंबर क्लास का, उसकी वीडियो भी मैंने अपलोड नहीं की है। आज इंशाल्लाह ये दोनों वीडियो भी अपलोड कर दूंगा, तो फिर वो आप लोग देख लीजिएगा। तो अच्छी तरह से समझने की कोशिश कीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको लिखवाऊंगा। सबसे पहले लेक्चर नंबर 29 में आज हम करेंगे Photoshop to oil painting effects without oil filters, Photoshop in Urdu, ठीक है। ये विदाउट फिल्टर्स के मैं आपको पेंटिंग इफेक्ट्स बनाना बता रहा हूँ। देखिए मेरी कोशिश असल में क्या है कि ये सारे काम जैसे ब्लर्ड इफेक्ट्स है, फायर इफेक्ट्स है या दूसरे डिफरेंट नेचुरल इफेक्ट्स है, मैं चाहूँ तो इसको फिल्टर से भी कर सकता हूँ। जैसे आई टचिंग वगैरह मैंने आपको करने के कि ब्लैक एंड व्हाइट आपके सामने एक इमेज थी, उसको किस तरह से फेयर करना है उसके फेस को, ठीक है। तो वो एक क्लिक के ऊपर भी, इससे पहले लेक्चर नंबर मेरे 27 के अंदर मैंने आपको स्किन फाइनर के नाम से एक फिल्टर से आपको करवाया था, वो शेयर किया था आपसे, वो यकीन करें बाई करना पड़ता है, लेकिन मैंने आपको फ्री ऑफ कॉस्ट उस फिल्टर आपसे शेयर कर लिया अपने गूगल ड्राइव के ऊपर। उसको किस तरह से आप यूज करते हैं, एक टच के ऊपर, एक क्लिक के ऊपर आपने वो काम कर लिया। लेकिन उससे भी बैक पे मैंने उसको विदाउट फिल्टर्स के किस तरह से इफेक्ट्स इफेक्ट्स बनाते हैं वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। मैं चाहता तो दूसरे टीचर्स की तरह या दूसरे नॉर्मल टीचर्स की तरह मैं आपको फिल्टर्स के ऊपर बता दें, लेकिन असल में नेचुरल इफेक्ट आपको सिखाने का मकसद है कि किस तरह से आप फिल्टर और मोड्स के ऊपर खेल कर आप एक पिक्चर के ऊपर इफेक्ट्स बना सकते हैं। तो वो आइडियाज मुझे आपसे शेयर करना है। तो आज की क्लास में लेक्चर नंबर 29 में प्रीवियस क्लास painting effect था और आज की क्लास में oil painting effects without oil Photoshop, oil filter without oil filter Photoshop in Urdu में आज हम पढ़ने जा रहे हैं। किस तरह से oil filter oil painting effects होता है वो मैं आपको थोड़ा सा गूगल के ऊपर शेयर करता हूँ। जिस तरह से ये नजर आ रहा है आपको, एक नॉर्मल पिक्चर थी, इस तरह से Oil Filter और पेंटिंग स्टाइल इस तरह से होती है। इस तरह से बहुत ज्यादा आपने देखा होगा यहाँ पे पिक्चर में बहुत सारे आपके सामने इस वक्त गूगल्स के ऊपर शो हो रहे हैं। तो चले आए आज हम ये सारे इफेक्ट्स हम बनाएंगे। ये सारे पिक्चर्स क्या है, ये सारे एक नॉर्मल पिक्चर है। इन सारे नॉर्मल पिक्चर्स के ऊपर इस पिक्चर को डिफाइन किया गया है। तो सेम इसी तरह मैं भी एक पिक्चर को बनाऊंगा, उसके बाद फिर आपको इसी तरह इसकी नॉर्मल पिक्चर सामने रखकर दिखाऊंगा, ठीक है। तो चले आए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एडोब Photoshop हम खोल चुके हैं। एडोब Photoshop में सबसे पहली चीज क्या है, हमने फाइल के ऊपर जाना है, हमने न्यू पे जाना है, ठीक है। न्यू पे जाने के बाद जनाब सबसे पहले हमने रेजोल्यूशन सेट करना है, 1600 बाई 1600 का रेजोल्यूशन हमने सेट करना है। और ठीक है, डीपीआई रेजोल्यूशन हमारी, ठीक है, हमारी हाइट भी पिक्सल में 1600, ठीक है, विद हाइट दोनों sixteen, sixteen hundred, resolution 73, mode हमारा आरजीबी और सिंपल ओके कर दिया, ठीक है। इसके ऊपर हम काम करें control zero fit to screen. अब वो पिक्चर कौन सी है जिसके ऊपर हमने काम करना है, उस पिक्चर को लेकर आते हैं, ठीक है। तो पिक्चर को लाने के लिए कहाँ जाएंगे हम, ऑब्वियसली थोड़ा सा मैं इसको स्क्रीन को छोटा करके यहाँ पे साइड में कर देता हूँ, ठीक है। पिक्चर्स लाने के लिए हम फाइल में ओपन पे जाएंगे, ठीक है। ओपन पे हमारे सामने विराट कोहली की वो कौन सी पिक्चर है जिसके ऊपर काम करना है हमने। तो जनाब हमारे पास विराट कोहली की ये वो पिक्चर है जिसके ऊपर मैं painting effects, painting oil effects बनाना सिखाऊंगा आपको, Oil Painting Effects बनाना सिखाऊंगा। इसके ऊपर ओपन करेंगे आप, ठीक है, ठीक है। नॉर्मल इस पिक्चर की साइज क्या है, कितनी है, मैं वो दिखा देता हूँ आपको। इमेज में जाके आप इमेज साइज के ऊपर जाएंगे तो इसकी नॉर्मल साइज 100, इसकी विड्थ है 1080 और 1350, यानी कि इसकी 1000 से अबव इसकी, अ, विड्थ और हाइट है। तो ये पिक्चर ज्यादा बेस्ट है। तो मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल ए से इस पिक्चर को सिलेक्ट कर लेता हूँ, कॉपी करके यहाँ पे लाके पेस्ट कर देता हूँ। तो ऑब्वियसली तस्वीर थोड़ी छोटी आ रही है तो मैं कंट्रोल टी करता हूँ, शिफ्ट ऑल्टर दबा के इसको एडजस्ट करवाता हूँ इसके पूरे स्क्रीन कैनवस के ऊपर अपने, और मैं एंटर कर देता हूँ। यहाँ से मैं थोड़ा क्रॉप टूल लेकर क्या करता हूँ, इसको यहाँ से यूं एडजस्ट कर देता हूँ और यहाँ से ये इसकी वाइट वैल्यू को यहाँ से एडजस्ट करके मैं यहाँ से मूव टूल पे क्लिक कर देता हूँ या एंटर से, तो ये पिक्चर यहाँ पर एडजस्ट हो जाएगी, ठीक है। अब ये पिक्चर हमारे पास नॉर्मल है तो इसका नाम हम दे देते हैं जनाब ठीक है, हम इस नॉर्मल इस पिक्चर का नाम दे देते हैं, ये हमारी है मास्टर पिक्चर जिसके ऊपर हमने काम करना है। ठीक है, ये हमारी मास्टर पिक्चर है। अच्छा, इसके अब अब मैं आपको साइज बताता हूँ, साइज दिखा देता हूँ इस पिक्चर की कितनी साइज है। तो इस साइज का लाजमी ख्याल रखिएगा, वरना फिर अगर आप छोटी साइज के ऊपर करेंगे तो फिर आपकी पिक्चर्स किस तरह से हो जाएगी, ये देखें मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें नॉर्मल साइज पे जो हमने काम किया था, छोटी पिक्चर जो थाउजेंड से कम हो गई उसके मॉडल पे आप अपनी पिक्चर या मॉडल पे काम करेंगे तो फिर वो पिक्चर कुछ इस तरह से आएगी, इसकी आइज वगैरह फिर आपके सामने ऐसे हो जाएगा कि डिफ्यूज हो जाएगा, बिल्कुल ही आ, समझ नहीं आएगी कि भाई इसकी आइज कहाँ चली गई, ऐसे लग रहा है कि आइज ज़ाया तो नहीं हो गई इसकी, किसी ने फोड़ तो नहीं दिया। तो इसलिए कोशिश कीजिएगा। ये देखें यहाँ पर मैं आपको image size, actual image size वक्त क्या है, मैंने कट क्रॉप करने के बाद इसकी इमेज साइज एक्चुअल जो है वो इसकी विड्थ है पिक्चर की ट्वेल्व हंड्रेड नाइनटी और इसकी हाइट जो है वो सिक्सटीन हंड्रेड पे मैं काम करूँ। चले ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जनाब मैंने तस्वीर को एडजस्ट कर लिया कैनवस के ऊपर। कैनवस पे करने के बाद मैंने इसका नाम रख दिया इस मास्टर पिक्चर का, ठीक है, ठीक है, पिक्चर्स के नाम से मैं इसको भी डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, ताकि ये बैकग्राउंड भी हट जाए मेरे तरफ से। अब ये मास्टर पिक्चर मेरे पास नॉर्मली आ चुका है, ठीक है। इसके बाद सबसे पहले इसकी आप एक डुप्लीकेट बनाएंगे कंट्रोल जे से या राइट क्लिक करके बना लीजिए। आपने इसका नाम रख देना है जनाब कॉपी, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपने सिंपल क्या करना है, जैसे आपने कॉपी कर लिया, कॉपी करने के बाद सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप जाएंगे जनाब इमेज के मेन्यू में। इमेज के मेन्यू में वैसे ही एडजस्टमेंट में जाने के बाद आपने जाना है शेडो एंड हाईलाइट्स के ऊपर। यहाँ पर आपके सामने shadow and highlights, shadow and highlights के ऊपर पहली जो चीज़ है, अगर मैं शेडो को यहाँ से बढ़ाता हूँ तो ये इसके बैकग्राउंड को, ये दिखे, इसके बैकग्राउंड को बढ़ा रहा हूँ मैं ना, जैसे बैकग्राउंड का शेडोज वगैरह करो, और हाईलाइट मैं अमाउंट पे करूंगा तो इसके फेस वगैरह पे, ये देखें फेस वगैरह पे इसके, तो मैं इसकी अमाउंट्स को सिफर रखूंगा और इसका जो शेडोज होगा उसको लास्ट टाइम मैंने 35 रखा था, इस बार मैं इसको 27 रखता हूँ, ठीक है। 27 रखने के बाद मैं कर देता हूँ इसको ओके। जैसे ही मैंने इसको ओके ओके करने के बाद ये पिक्चर थोड़ा सा इस तरह से लाइट वाइट हुई है, ठीक है, तो इससे ब्राइट हो गई है, ठीक है, फेयर हो गई। उसके बाद फिर मैं इमेज में जाऊंगा, एडजस्टमेंट में जाऊंगा और इसको करूंगा मैं लेवल, ठीक है। कंट्रोल एल से भी आप लेवल ला सकते हैं और इमेज लेयर पैनल में भी इमेज स्टाइल से आप जाकर ला सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, इसको यहाँ से थोड़ा सा इसको यहाँ से न्यू एडजस्ट करूंगा और यहाँ से पीछे से इसको इस तरह से एडजस्ट करूंगा। करने के बाद यानी यहाँ से भी थोड़ा सा आगे 241 और यहाँ से कम से कम टू जहाँ से 25 कर लीजिएगा राइट साइड से, और इसके बाद आप सिंपल इसको ओके कर लीजिए। ओके करने के बाद जब आपने इसको ओके कर लिया तो आपने इसको एक और डुप्लीकेट निकालनी है, राइट क्लिक करके डुप्लीकेट, और यहाँ से आप इसको नाम दे दीजिए जनाब, ठीक है, कॉपी dash one. Copy dash one करने के बाद आपने सबसे पहले जाना है फिल्टर में, पहला इफेक्ट आपने यूज करना है अदर्स में, और अदर्स में आपने हाई पास पे क्लिक करना है। जैसे ही हाई पास पे क्लिक करूंगा ये पिक्चर कुछ इस तरह से ग्रे स्केल हो जाएगी, ठीक है। इसके रेडियस जो है वो आपने टू रखना है। टू रखने के बाद सिंपल क्या करना है आपने, ये टू में रेडियस किस इस तरह से आ रहा है, ठीक है, और आपने इसको ओके कर देना है। जैसे आपने ओके कर दिया, ओके करने के बाद यहाँ से आपने लेयर्स में जाना है। लेयर्स में मोड में जाके इसका लेयर्स का जो मोड होगा नॉर्मल से आपने ओवरले पे क्लिक करना है। ओवरले पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये पिक्चर कुछ इस तरह से हो जाएगी। इसलिए अब कॉपी वाली लेयर से जिसके ऊपर आपने इमेज को सेट करवाया था उसको, और जिसमें आपने हाई पास यूज किया है फिल्टर्स में से, अदर्स में से, आप इन दोनों वाली लेयर्स को आप क्या करते हैं, राइट क्लिक करके यहाँ से मर्ज लेयर कर दिया। स्मार्ट लेयर नहीं बनाना आपने, मर्ज लेयर करके आपने एक लेयर बनाना है। लास्ट प्रीवियस क्लास में मैंने स्मार्ट ऑब्जेक्ट किया था तो फिर वो गलती होता है, तो आपने इन दोनों को मर्ज करके मर्ज लेयर पे बनाना। मर्ज लेयर के बाद अब इसमें बाद में अगर आपको कोई चीज करनी होती है तो आप उसको अनमर्ज नहीं कर सकते, जबकि स्मार्ट ऑब्जेक्ट में आप वो ऑप्शन है कि आप उसमें काम कर सकते हैं, ठीक है। तो उस लेयर्स को खोल के तो आपने कंट्रोल ई से इसको मर्ज करना है। मर्ज करने के बाद जनाब आपने जाना है फिल्टर पे दोबारा, ठीक है। अब ये कॉपी वन दोबारा है, फिल्टर पे आपने जाना है शार्पन्स पे, शार्पन्स में जाके आपने अनशार्प मास्क, ठीक है, अनशार्प मास्क पे क्लिक करना है। और यहाँ से इसके अमाउंट्स वगैरह देखें, यहाँ से नॉर्मली मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखें इस तस्वीर के अमाउंट्स वगैरह नॉर्मली नाइन्टीज है, ठीक है। तो आप 150 तक इसके अमाउंट्स को कर सकती हैं, तो मैं फिलहाल 135 इसकी अमाउंट्स को कर देता हूँ, ठीक है। पेंटिंग स्टाइल में मैंने 100 पे रखा होता है, 135 कर देता हूँ, ठीक है। रेडियस वही 2.0 और थ्रेशोल्ड भी मैं सिफर रख के इसको ओके करूंगा, ठीक है। शार्पनेस पे मैंने कर दिया, अब ये तस्वीर कुछ इस तरह से शार्प हो चुकी है। उसके बाद अगला स्टेप है, फिर फिल्टर में जाके स्टाइल में जाके मैं इसको करूंगा डिफ्यूज। जैसे ही मैं डिफ्यूज करूंगा, डिफ्यूज में डिफरेंट स्टाइल है मेरे पास, इमेज कुछ इस तरह से आ जाएगी मेरी शेप में, यहाँ देखिए। तो यहाँ से मोड में जाके नॉर्मल था, डार्क में मैं वैसे ही एनिसोट्रॉपिक पे क्लिक करूंगा और सिंपल ओके कर दूंगा। अब जैसे ही ओके किया, अब मैं मुझे क्या करना है, इस इमेज को फाइव टाइम डिफ्यूज करना है डिफरेंट एंगल्स के ऊपर रोटेट करके। तो उसके लिए कहाँ जाऊंगा मैं, इमेज पे मैं जाऊंगा वापस इमेज रोटेट पे और यहाँ से नाइन्टीज क्लॉकवाइज पे इसको रोटेट करूंगा और दोबारा से इमेज फिल्टर पे जाके डिफ्यूज कर दूंगा, ठीक है। इसी तरह मुझे फाइव टाइम, ये टू टाइम हो गया मेरा। फिर इमेज पे जाके जल्दी जल्दी हम कर देते हैं इसको, फिर यहाँ से फिर कंट्रोल एफ। अच्छा, लास्ट टाइम आप जो फिल्टर यूज करते हैं वो ऊपर आ रहा होता है, उसका शॉर्टकट कंट्रोल एफ होता है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। फिर दोबारा जाके आपने फिर दोबारा से आप रोटेट करेंगे क्लॉकवाइज पे, ठीक है। फिर कंट्रोल एफ दबाएं आप।
ठीक है। फिर इमेज में जाके आपने दोबारा से नॉर्मल में क्लॉकवाइज करना, फिर कंट्रोल एफ। ये फाइव टाइम आपने करने के बाद जब आप फाइव टाइम कर लें, करने के बाद अब ये पिक्स आपकी कुछ इस तरह से हो चुकी है, यानी कि अब इसकी इमेज आपके सामने बन चुकी है। देखें इसके दाढ़ी वगैरह पे ये इफेक्ट्स आना शुरू हो गया। उसके बाद आपने क्या काम करना है, उसके बाद दोबारा आपने फिल्टर पे जाना है और फिल्टर में जाकर अब इसमें नॉइस ऐड करना है। नॉइस में जाके आप रिड्यूस नॉइस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। रिड्यूस नॉइस में जैसे ही क्लिक करेंगे तो रिड्यूस नॉइस पे यहाँ देखें इसके अमाउंट्स, ये देखें कम करूंगा तो कुछ इस तरह से हो जाएगी। तो मैं इसकी अमाउंट्स को क्या कर देता हूँ, स्ट्रेंथ को मैं इसको टेन परसेंट रखता हूँ। बाकी पर्सपेक्ट डिटेल्स है, रिड्यूस कलर नॉइस है और शार्पन डिटेल है, इसको मैं जीरो जीरो रखूंगा, इसको डिफॉल्ट पे रखूंगा, बेसिक पे रख के इसका नॉर्मल ओके कर दूंगा। ओके करने के बाद जैसे मैंने इसको कर लिया, ओके करने के बाद नॉइस करने के बाद दोबारा से मैं कहाँ जाऊंगा, फिल्टर में, और दोबारा से एक दफा फिर शार्पन में जाके मैं इसको करूंगा दोबारा से अनमास्क अनशेप मास्क। और यहाँ से इस बार जो मैंने थर्टी फाइव किया था, यहाँ से देखें इस बार जो मैंने थर्टी फाइव किया था वन थर्टी फाइव, इसको मैं कर दूंगा नाइन्टी नाइन, ठीक है, ताकि इफेक्ट्स आ जाए। ये देखें इफेक्ट्स बनना शुरू हो गया मेरा, ये देखें बस छोटा कर लेता हूँ ताकि आपको ये देखें ये Oil Painting स्टाइल में पिक्चर मेरी कन्वर्ट हो चुकी है, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, सिंपल ओके करूंगा। ओके करने के बाद मुझे अब लेना है इस पिक्चर की एक डुप्लीकेट, यानी कॉपी वन की एक डुप्लीकेट कॉपी टू लेकर आना है। तो राइट क्लिक करके मैं दोबारा से इसकी डुप्लीकेट बनाऊंगा, ठीक है, कॉपी टू के नाम से। जैसी कॉपी टू के नाम से मैं इसकी डुप्लीकेट बनाऊंगा, उसके बाद वेरी सिंपल मैं फिल्टर पे जाऊंगा, फिर अदर्स पे जाऊंगा, फिर हाई पास पे क्लिक करूंगा, फिर टू करूंगा। टू करने के बाद दोबारा से यहाँ से नॉर्मल पे आके मैं इसको ओवरलैप करूंगा। ओवरलैप करने के बाद यहाँ से अब इस ओवरले का मुझे, मुझे इस नीचे वाले लेयर से मर्ज नहीं करना, बल्कि मुझे इसका एक डुप्लीकेट निकालना है, एक अलग से इसके अंदर से लेयर निकालनी है। तो मैंने क्या बताया, कंट्रोल ऑल्टर शिफ्ट और ई प्रेस करेंगे तो एक अलग से लेयर आपके सामने आ जाएगी, ये अलग से लेयर आ चुकी है। अब देखें यहाँ पर आपकी वो इफेक्ट्स बन चुकी है, ये आपकी ऑयल इफेक्ट्स क्रिएट हो गई, ठीक है। यहाँ तक जब आपने कर लिया तो इसको थोड़ा सा चाहें तो आप इसकी, अच्छा यहाँ से करने के बाद आप थोड़ा सा इसको बड़ा करें और यहाँ से आप इमेज में जाकर, ठीक है, ऑटो टोन्स इसके ऊपर लगा दें, ठीक है। जैसे ऑटो टोन्स लगाएंगे तो थोड़ा सा ये पिक्चर सेट हो जाएगी। आप यहाँ से देखें इसको थोड़ा सा आप चाहें तो इसकी ओपेसिटी आप कम कर लें, ये Oil Painting Effects आपकी तैयार है। उसके बाद इस पे और मजीद आपने कोई इफेक्ट्स लगाना है तो उसके लिए आप क्या करें, आप यहाँ से लिए न्यू लेयर, न्यू लेयर लेने के बाद यहाँ से आप ब्रशेस लें, ठीक है। ब्रशेस लेने के बाद ठीक है, ब्रशेस का साइज थोड़ा बढ़ा लीजिएगा और यहाँ से पिंक कलर को ऊपर कर लीजिए, जैसे प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने आपको बताया था, इसको थोड़ा सा अंदर की तरफ लेके आके एक सिंपल क्लिक करना है आपने, ठीक है। तो ये कलर्स कुछ इस तरह से हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद फिर दोबारा से यहाँ से एक्स दबाएंगे तो रेड कलर ऊपर आ जाएंगे आपके, और यहाँ से भी आप थोड़ा सा रेड कलर को करने के बाद आपने यहाँ से इसकी ओपेसिटी को करना है आपने नॉर्मल ओवरले, और इसको जैसे ही आप इसको कम करेंगे, ये देखिए ये एक इफेक्ट, ऑयल इफेक्ट कंप्लीट तैयार हो चुकी है, ठीक है। इसको आपने देखना है, दफा टैब, दो दफा एफ एफ प्रेस करें, ठीक है। अब ये कंट्रोल जीरो, ठीक है, कंट्रोल प्लस कर लें, ये आपका ऑयल इफेक्ट्स कंप्लीट तैयार हो चुकी है। एफ सेवन लेयर एक्टिव कर लें, लेयर पे इसको आप इनविजिबल करके देखें, इसको इनविजिबल करके तस्वीर कुछ ऐसी थी, ठीक है, नॉर्मल तस्वीर कुछ ऐसी थी, ये आपकी ओरिजिनल तस्वीर थी। जब आप इसको उठाएंगे तो ये आपकी ओरिजिनल थी, ये आप इसके ऊपर ऑयल इफेक्ट्स बनाए, ये देखिए आपके सामने ये एक ऑयल इफेक्ट। अब जैसे जैसे इसमें इफेक्ट आप लगाते जाएंगे यहाँ से ये इफेक्ट होगी। ये आपका एक इमेज Oil Painting Effects आपका कंप्लीट स्टाइल के साथ तैयार हो गई। आई होप कि आपको ये क्लास अच्छी तरह समझ में आ रही होगी। अब आप खुद ही अंदाजा लगा रहे हैं कि इस क्लास में वापस आते हैं, इस इफेक्ट्स में और इस इफेक्ट में आपके सामने ये इसकी इस इमेज की रेजोल्यूशन 1000 से कम थी कि जितनी कम रेजोल्यूशन पे काम करेंगे तो इसमें इफेक्ट ये होगा कि इसकी आइज जो है वो डिसेबल हो जाएगी, बह जाएगी। लेकिन यहाँ पे देखें इसकी पिक्चर्स कितनी ज्यादा शार्प है। उम्मीद करता हूँ जनाब आज की ये effect creating painting effect lecture number 28 और oil painting effect lecture number 28 आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। अच्छी तरह से आप इसको प्रैक्टिस कीजिएगा। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है आपके जहन में, किसी तरह की क्यूरीज है तो आप मुझे फेसबुक पे कमेंट्स करें, ईमेल कर सकते हैं info.sirsajid@gmail.com पे। इस वीडियो के ऊपर मुझे आप यूट्यूब के ऊपर आप मुझे कमेंट्स करें, इंस्टाग्राम पे करें, ट्विटर पे करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है, उसके ऊपर आप लोग मुझसे पूछिएगा, अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिएगा, मुझे भेजिएगा मेरा व्हाट्सएप नंबर पर, मैं चेक करूंगा, फिर बताऊंगा कि किसने सबसे अच्छा ज़्यादा अच्छा काम किया। अपना ज़्यादा अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम।